हुआ हम बात करें रियल गैस की तो आइडियल गैस से और रियल गैस से हमारे क्या डिफ्रेंस आइडियल गैस पीवी को नाटी को फोलो करती है यह नहीं करती है पस आइडियल हर चीज आइडियल होती है जो आपने रूल बना दिया उसको फोलो करती है तो वह आइडियल है औ पासिबल में नहीं तो आइडिल है 24 के हाँ बिलकल पर्डने बेढ ग्क हम 24 क्यांफ नइंपढ हम तो चलो थैंद 24 गाट थैन 8 भी कंच प्र सकते चंबेध नहीं की बात करें कि ideal के लिए तो PV equal to nRT था, real के लिए हम क्या करें, कि हमारे पास real वाले questions भी हो जाएं. For example, अगर हमें pressure, temperature, mole दे दिया जाएं, और हमसे volume पुछा जाएं, तो हम बता सकें. पहले बता देते थे, क्योंकि पहले हम PV equal to nRT लगाते थे, लेकि अब नहीं बता पा रहे हैं. क्यों नहीं बता पा रहे हैं? क्योंकि हमें बोला जा रहा है real gas. तो हमें ऐसी equation चाहिए, जो real gas को बता सके. तो अब हो क्या रहा है, कि जब कोई real चीज होती है, तो उसमें assumptions बहुत सारे होते हैं. तो हर scientist अपना assumptions लेके चलता है, अपनी theory बना के चलता है, और answer देने की कोशिश करता है. तो particular किसी gas के लिए तो वो बहुत सही answer निकल जाता है, लेकिन हर gas के लिए निकले जरूरी नहीं है. तो फिर यहां पर क्या होता है, number of scientist, number of theories आजाती है. तो हमारे syllabus में सिर्फ और सिर्फ एक ही theory लिए गई है, wonderwall gas equations for real gases. लेकिन उसके अलावा भी equations होती है, जो gas equations के लिए लगती है. तो हम आज जो पढ़ने जाएंगे, वो wonderwall gas equations ही पढ़ेंगे, और हम यह मानेंगे कि wonderwall gas equations बिल्कुल सही है. बिल्कुल सही है, मानना पड़ेगा. लेकिन मानके चलिए, कि हम कुछ assumptions लेते हैं, और assumption की वज़ा से हमारे error फिर भी बननी रहेगी अब. और error बननी रहेगी, तो बनने दो. अच्छा अच्छा लिए, एक और चीज में आपके साथ share कर रहा हूँ. अगर examiner आपको बोलता है, कि gas real है, तभी उसे real मानेंगे, नहीं तो अधरवाइस हम PV equal to nRT हर gas के लिए लगाएंगे. दूसरी चीज में आपके साथ बलता हूँ, कि यह साथ क्यों हो रहा है? क्योंकि जब भी कोई gas real हो या ideal हो, अगर आप ideal वाला formula भी लगाएंगे, तो बहुत ज़्यादा error नहीं होती, मुश्किल से 1 या 2% error चलती है. For example, अगर आपने ideal PV equal to nRT निकाल के किसी का molar volume 22.4 निकाल दिया, कितना निकाल दिया? 22.4. तो real लगाते हैं, या उस gas की property लगाते हैं उस point पे, तो 22.4 की जगर 22.43 हो जाएगा, या 4, 2 हो जाएगा, बस इतना सा फर्क पढ़ता है. यनि आप सोच भी नहीं सकते हैं, इतनी ज़्यादा कोई खास फर्क नहीं पढ़ता है, आंसर में, तो इतनी calculations के, high level की calculations करने के लिए, आपको calculator ची और calculator हमारे exam में अलाओ नहीं है, point के बाद third digit पे अगर फर्क पढ़ रहा है, तो क्या फर्क पढ़ रहा है, कोई फर्क नहीं पढ़ रहा हैं हमारे लिए, तो इसलिए real gas के numerical generally कम देखने को मिलते हैं, real gas के सिर्फ हमारे को क्या है, concepts देखने को मिलते हैं, या हमारा answer उनके coefficient के form में ही छोड़ना पड़ता है, तो मुझे numerical तो कभी देखने को नहीं मिला, कि बताइए real gas का volume क्या होगा, या pressure क्या होगा, या temperature क्या होगा, कभी नहीं मिला, मुझे हमेशा सिर्फ उनके format वाले question मिले, यानि आपको answer last में A और B और उनके constant की format में छोड़ना पड़ता है, ये chapter की खास बात हो गई दूसरी, यानि आप इस chapter को ऐसे numerical न पढ़के, ऐसे conceptual पढ़ते हो, पहली चीज, हर साल conceptual ही question आ रहा है, बहले आप देख लो, तो आपको क्या समझ में आया, कि हमें इस chapter में concepts पढ़ना है, न कि हमें बहुत ज़्यादा numerical solve करना है, दूसरी चीज, हमें यहाँ पर curve पर अच्छी command होनी चाहिए, तीसरा चीज, हमें वास्तों में समझना चाहिए, कि हमें पढ़ना क्या है, important point तो वही है, कि हम पढ़ क्या रहे है, तो उसी को हमारे पर concentrate करना पढ़ेगा, कि यह scientist क्या सोच के ऐसा बोल रहा है, अगर आपने भी वो चीज समझ ली, तो आप खुद भी कम scientist नहीं बन जाओगे, तो heading डालेगा आपका, कौन सा heading डालेगा, real gas, real gas, कोई gas real नहीं है, या है, इसका पता कैसे चलेगा, उसके लिए लिखेंगे हम, या why a gas is real, एक लाइन में बूलना चाहता हूँ, मैं, लिखो, इसका फोलो, इसका फोलो, इसका फोलो नहीं कर रही है, then, it's called, real gas, real gas, चलिए, यहां सक आपको idea लगया, कि real gas क्या है, और ideal gas क्या रहीगी, लेगिन फिर हमारी बात आगई एक और point पे, तो इसका मतलब हमारे पास एक हो गया, PV इकल टो नहीं करें, वो हमारे लिए क्या है, real gas, तो दूसरी बात हमारे पास आगई, क्या, gases real होती है या ideal, यह बहुत वजीब सा क्योशन है, जो सब के दिमाग में होगा, कि gases real होती है या ideal, simple सी बात है, मैं आपको फिर बोल देता हूँ, gases, ना real होती है, ना ideal होती है, तो फिर क्या होती है, gas होती है, किसी particular conditions पे वो ideal बन जाती है, यौसी particular condition पे वो real बन जाती है, that's the first point, किसी के लिए वो real conditions हो सकता है, या ideal conditions जल्दी आजाती है, यह किसी के लिए थोड़ा मुश्किल होता है, पे लाना तो वो क्या मुश्किल हैं, वो ही हमें इस chapter में पूरा throughout the chapter पढ़ना होता है कि क्या मुश्किल है कि इसको लाना मुश्किल होता है for example ये बच्चा है इसको मैंने कह दिया बेटा कि तुम तुम्हें बहुत मेहनत करनी है और तुम इतनी मेहनत करोगे तो तुम्हारा selection हो जाएगा वो मैनत करने लग जाता है जल्दी आइडियल हो गया कोई नहीं है मैं कह रहा हूँ बेटा इतनी मैनत करोगे फिर नहीं कर रहा है फिर उसकी मम्मी के रिए पापा के रहे है फ्रेंड कह रहे है फिर उसके कुछ खुदको और कभी लगता है कि यार मेरे साथ वो नहीं हो रहा है तो वो धीरे धीरे आ रहा है तो वैसे ही गैसे में होता है कुछ गैसे बहुत जल्दी आइडियल बन जाती है है फर एक्जामपल हीलियम नियोन आर्गन क्रिप्टों जैसी कंडिशन गैसे रूम टेंप्रिचर पे भी आइडियल के काफी नजदी गए हंड्रीड परसेंट आइडियल की तो बात करते ही नहीं हम 99.99% अगर कोई आइडियल यह तो इसको आइडियल बोल देता हूं। ठीक हैaa अगई Πाष़ M तो हमारे लिए कोई भी गैस आईडियल नीनी है बस कंडिशन से आइडियल और बनाती तो जब उसे condition बनाती है तो वो क्या condition है वो हमें पता लगाना है वो भी इसी lecture में तो चलें दूसरा point तो if gas not follows ideal gas equations then it's called real gas तो अब हमारे पास gas दो तरक्य हो गई पहला gas ideal भी है और real भी है और एक और चीज ये कोई particular gas नहीं है हर gas हर अलग-अलग condition पर अलग-अलग होती है तो दूसरा point हमारे पास आ रहा है यहाँ PV equal to nRT लग रहा है उस particular condition में और यह PV equal to nRT नहीं लगके हमने एक correction factor ले लिया Z nRT Z हमारे लिए यहाँ पर एक correction factor का काम कर रहा है तो यह हमारे इसका नाम में ने रखा compression factor compression factor में इसको constant क्यों नहीं बोला क्योंकि यह generally constant कभी भी भी बोला जाता है जैसे आर को constant बोलते हैं तो वो PVT पर depend नहीं करता आर को बोलते हैं PVT पर depend नहीं करता लेकिन Z अलग-अलग pressure पर अलग-अलग volume पर इसकी value अलग-अलग होती है तो जैड किस पर depend करता है जैड बहुत सारे factor पर depend करेगा PVT पर भी depend करेगा nature of gas पर भी depend करेगा समझ में रहा है तो इसलिए constant नहीं होके variable है और variable है तो हम इसको क्या बोलेंगे factor बोलेंगे रहेंगे ही quantity बें सब्क्राइब कर दो में था-डाक कन्दीशन सब्सक्राइब कर अब बने पर चाव में समस्चनत कर अथ है है जो हमारा पहला पॉइंट था वो हमेशा अब बना के चलो गैसे जार नॉट आइडियल और रियल कंडिशन्स मैग देम आइडियल और रियल यह मेरा बहुत बड़ा पॉइंट है इसको ध्यान से लिखेंगे बहुति दीरिट कैसे नूट आइडियल और रियल कंडिशन्स जडरे टर्थ पॉइंट रियर अपकोच बीलिख सकते हूं आइडियल और रियल नेचर देडियल और रियल नेचर वहा अट driving नेचर तो आपने मेरी में क्या सिकाघ आइडियल और रियल सिर्व एग्लेस का नेचर है और और कुछ भी नहीं की स份धर को सबस्थ कि आइए ३ार रियल गर्षक नेचर है मैं रिफ्सका आग्लिजे तो जबका अच्छा अच्छा हो हूठ हो नहीं है और किसी के लिए बुरा हो जाता हूँ यार बहुत खराब आत्मी है तो मैं क्या बुरा हूँ या अच्छा हूँ नहीं हूँ मैं मैं हूँ बस किसी के लिए अच्छा किसी के लिए बुरा वैसे ही गैस है किसी कंडिशन में आईडियल की तरह टीट कर रही है किसी कंडिशन मे आगे चलिए ठीक है तो हमने यह जैड को और अच्छे से समझना है तो नेक्स्ट जैड जैड है क्या वाट इस जैड क्या नाम में छुपा है सब कुछ हमने बोल दिया जैड इसका नाम क्यों रखा समझ कोई भी नाम होता है तो उसका नाम की पीछ लॉजिक भी टू होता है तो वो लॉजिक क्या लॉचिक वाट इस जैड को लाके हमारे लिए यह हैध की किस तरह से compressibility हो रही है लेगें फिर भी मैं रहोगा आपको इसको define करना है कि कैसे इसको निकालेंगे माल लीजिए मैंने यहां helium gas लिया, क्या लिया? helium gas समझ महा रहा है? और helium gas लेने के बाद मैंने यहां पर उसका 1 mol रखा 1 mol का मतलब इस जगह 4 gram यानी 4 gram मैंने डाल के रख दिया gram से ही weight करूँगा मैं और कैसे particle गिनके 6.023 तो रख नहीं रख नहीं रख रहा 6.023 इंटो 10 पाउर 23 तो नहीं रख पा रहा pressure मैंने रखा external pressure 180 m और temperature मैंने रखा 273 और मैंने मालने इसका वोल्यूम जो आ रहा data 22.4 यह मेरे लिए यह मेरे लिए आइडियल वाल्यूम तो आइडियल वाल्यूम में दो बाते मेरे पास और हा रही थी एक मैंने अलग गैस लीप अपपेस कौन सी गैसली मैंने ओटो गैस और वन मोल ले लिया वही कंडिशन्स प्रेशर वन एटियम और टैंपरेचर 273 सब चीजे मैंने वो रख लिये वॉल्यूम मेंने अभी नहीं बताया क्या रहा है प्रैक्टीकल करा वॉल्यूम फिर मैंने लिया एक ओर गैस कोई भी अमोनिया वन मोल प्रेशर वन एटियम टैंपरेचर 273 यहां वाल्यूम आगया अमोनिया का यहां वाल्यूम आगया ओटू का मैंने क्या देखा इस जगह कि जब O2 है उसका volume 22.49 ही आकर थोड़ा सा कम आ रहा था कितना आ रहा था 22.39 समझना बस समझाने के लिए और यहां मैंने देखा 22.35 आ रहा था बस इतना सा फ़र पढ़ रहा था इस conditions पर तो क्या इसको मैंने ideal बोल दिया इस जगह जो helium है इसी को मैंने क्या बोल दिया V ideal क्योंकि मुझे लगा कि यह ideal हो सकती क्योंकि इसमें कोई attraction repulsion force है नहीं तो इसका मतलब इसके ideal होने के ज़्यादा chances है इन दोनों के compare में तो मैंने इसी को ideal बना दिया और इसको क्या माल लिया है Real-real exact यह भी नहीं आ रहा यह भी नहीं आ रहा और error भी कितनी आ रहे है कम अब देख सकते हो बहुत कम error आ रहे है तो क्या यह हमारे लिए ideal का काम कर सकते हैं यह दोनों नहीं अब इन के लिए volume क्या हो रहा है तो ये क्या follow करेगी? इसको समझो आप, आपको अच्छे से समझ में आजाएगा? Z के लिए, ये जो gases हैं, ये तो PV equal to nRT को follow कर रही है. ये किसको follow करेगी? PV equal to Z1 nRT, और PV equal to Z2 nRT. समझ मा रहा है? पक्का, यहां अंतर आएगा V O2 लिखना पड़ेगा और ये V NHT, क्योंकि बाकी सब चीज़ें सेम हैं. तो अब आप में ताहिए कि आपके लिए ideal gas के लिए क्या था? ideal gas के लिए? V ideal volume कितना था? जल्दीचे बोल दो, nRT by P. और real gas के लिए क्या आ रहा है? V real, कोई भी real gas हो. ZnRT by P. दो equation आ गई आपके पास. आपने क्या करा? V real upon V ideal कर दिया. जब आपने ये ऐसा करा, तो nRT, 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 nRT P कर गया. तो आपके पास क्या आजाएगा? Z. पक्का? कोई दिक्कत नहीं है. अब आप ये बताईए, Z की value. इसलिए मैं बोला हूँ, कि Z हमारे लिए पहला चीज, mathematical significance हो गया. पहली first definition हो रही है, वो क्या हा रही है? Z is ratio of volume of real gas and ideal gas, gas at same temperature and pressure and mole. तीनो चीज़े हमारे सेम है. समझ मारी ये बात? तो दूसरा question का answer भी आपको मिलना है. कि इसको, चलिए ठीक है, इसको compressibility factor क्यों बोल रहा हूँ? Why it is compressibility? तो second answer हो रहा है, कि generally अगर आप क्या देखेंगे? Generally, Z की value क्या हा रही है? V real upon V ideal. और ये value आपको क्या देख रही है? एक से कम. क्यों देख रहा है? क्योंकि 22.39 और 22.35. तो ये क्या दिख रहा है आपको? एक से कम ही दिख रहा है, तो जब आपको एक से कम दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब, gases real की तरफ जाने पर compress हो रही है और expansion हो रही है? compress हो रही है. तो बस Z की value एक से कम आ रही है. इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे? So, Z is called compressibility factor. compressibility factor. तो ये एक छोटा सा हो गया point, कि हम इसको compressibility factor क्यों बोले है? क्योंकि Z की value हमारे को एक से कम मिल रही है. ज़ादा मिल रही होती है, तो हमें expansion factor बोल रही होते हैं. तो मेरा अगला questions, बहुत सारी questions आ गए. क्या Z की value अलग अलग gases के लिए अलग अलगे? क्या कभी ये expansion हो सकता है? ऐसे बहुत सारी questions मेरे पास और आ गए. generally क्यों लिखा आपने? always क्यों नहीं लिखा? तो इन पे हम discuss करने वाले कुछ और minutes में. और दूसरा ये एक से कम क्यों आ रहा था? तो ये सारे points हमारे पास आ रहे हैं. तो चलिए. जैड के बारे में अगला questions. जैड के बारे में जो अगला point आपके पास आ रहा है. आपने देखा जैड की value. सीम अगर temperature pressure रखें तो अलग-अलग gases के लिए अलग-अलग होगी. समझ में आ रहा है? तो जैड की value इस बात में depend करेगी कि अलग-अलग gases है, अलग-अलग है. तो उससे पहले यह है कि जैड की value एक से कम क्यों आ रही है? इसलिए आ रही है क्योंकि आइडियल में हमें मानते थे कि सारी gases के molecule एक दूसरे से ना attract करते हैं, ना repel करते हैं. ना दोस्ती, ना दुश्मनी. ठीक है ना? लेकिन, actual conditions में, naturally, gases एक दूसरे को क्या करते हैं? gases molecule attract करते हैं, यानि एक दूसरे के साथ attach होने की कोशिश करते हैं. तो इसकारण जो volume आना चाहिए था, वो काम आता है. तो यह हमारे पास आ रही है, कि क्यों ऐसा हो रहा है, उसको समझते हैं, यानि थर्ड पॉइंट हमारे पास जो बनकर आ रहा है, वो यह आ रहा है, at same conditions, normal conditions, same की जगह आप लिख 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 लिखे, normal conditions, at normal conditions, at normal conditions, volume of gas, जगह, volume of gas की जगह, Molecule of gas, Molecule of gas, have attraction force, attraction force, so that, so that what, so that, volume volume become decreases, volume become less than expected, यह हमारे पास हो गया की, इसलिए काम हो रहा है, and एक और पॉइंट, different gases, different gases, have different, different gases, different gases, different attractions, between molecules, different gases, have different, different gases, have different, different gases, have different, different, different gas have different attraction between molecules, अगर different gas different attractions रख रख रहा है, अगर different gas different attractions रख रहा है, molecule के बीच में, so the value of gas, Z, so the value of Z is different for different gases, for different gas. अब बड़ी चाला कीजे, मैंने यहां पर बहुत अच्छा सा बताया, आपने discuss भी नहीं करा, यह तो समझ लिया कि इसका 22.4 हो रहा है, मैंने यहां पर रखा 22.39 और यहां रखा 22.35, यहां ज्यादा कम करने के पीचे मेरा क्या logic था, क्योंकि यह जो ammonia gas है, इसमें polarity ज्यादा है, तो attraction force किया होगा? ज्यादा होगा, अगर इसके जगए कोई और gas होती है, जर्वितatar इस छहां होती है, जितनी ज्यादा polarity होती है molecule में, डाइपल डापल attraction जादा होता है Molar में, ल डापल attraction जादा होता है तो कहीं ने कहीं attraction force जादा होगा, attraction force जादा होगा तो volume कम होगा. of down इसीलिए मैंने helium को ideal बाना था, O2 को थोड़ा कम ideal और और कुछ को ठोड़ा और कम ideal और जैसे जैसे में और gases लेता जाओंगा, heavy gas लूँगा, polar gas लूँगा, तो मेरे attraction बढ़ेगा, कम नहीं होगा. तो attraction force के इस बातों पर depend करता है, इसका answer आपको bonding से मिलेगा, attraction force इस बात पर depend करेगा, कि molecule कितना बढ़ा है, mass कितना है, और उसमें polarity कितनी है, तो यहां आपको point दिमाग में रखना है, कि ammonia का मैंने कम रखा है, तो यह logic मेरे दिमाग में था, पहले से, तो यह चीज clear हुई, छोटी सी, बोलो clear हुआ है यह concept, तो क्या यह data जो मैंने समझाने के लिए दिया है, आपको समझ में आगया, कि मैं क्या सोच के बना रहा हूँ, अब आगे, क्या helium को भी ideal माना है, या helium वास्तो में ideal होती है, हमने माना है, अगर आप बहुत कम temperature ले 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 थे, जैसे minus 200 ले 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 थे, तो दुनिया में सारी gases में attraction आजाता है, इतने कम temperature पे, तो जब आप इतना कम temperature लोगे, तो फिर तो कोई भी gas ideal नहीं है, समझ में आ रहा है, तो जितना कम temperature लगते जाओगे आप, gases में ideal nature खतम होता चला जाएगा, और वो किस तरफ जाएगी, real gas की तरफ, तो सबसे ज़्यादा ideal कौन होगी, जिसमें सबसे कम attraction हो, सबसे कम attraction किसमें, helium में, फिर उसके बाद hydrogen आती है, समझ में आ रहा है बात, तो ये हमारे दिमाग में आना चाहिए, और अब समझने आना चाहिए, कि helium जैसी gases हमारे लिए, ideal हमने क्यों मानी है, क्योंकि single atom gas है, बिचारा के पास कुछ भी नहीं था, तो attraction कहां से आएगा, बहुत कम रहेगा, तो ये आपने compressibility factor समझ लिया, अच्छे से, क्यों में ने इसको compressibility factor भोला, लेकिन मेरे दिमाग में अभी भी एक क्योश्या से, क्या compressibility factor की value एक से ज़्यादा हो सकती है, हाँ, हो सकती है, तो उसकी क्या condition होगी, उस पर discuss करना है मैं, ठेक है, तो दिखिए हमारा वही point है, कि क्या हम, ये predict कर सकते हैं, किस condition पर, जैड की value उल्टा बढ़ जाएगी, तो मैं आपको फिर बोला हूँ, अती हर जगह खराब होती है, तो फूर एग्जांपल इसको ऐसे समझो, कि आपने gases के molecule है, एक ऐसे gases molecule जो पॉलर है, उनको हमने थोड़ा सा भी pressure बढ़ाया, थोड़ा सा भी pressure बढ़ाया, क्या feel आएगा, अब सोचो, उनमें attraction force बढ़ेगा या कम होगा, बढ़ेगा, ठीक है ना, क्योंकि पास आ गए molecule, फिर और बढ़ा दिया, मेरे को लगा लालच आ गया, और बढ़ गया, फिर और ज़ादा पास से लिए बढ़ गया, अब वो बहुत ज़्यादा पास आ चुका है, अब मेरे में लालच हुआ कि अब और बढ़ा देते हैं, चलो, molecule को molecule के अंदर ही गुषा देते हैं, क्या पासी बढ़ है, नहीं, molecule अब एक दूसरे के nucleus जो है, वो एक दूसरे को क्या करेंगे, repel करेंगे, बस वहीं से हमारे लिए उल्टा, अब repulsion force चालो हो जागा, और वो repulsion force, उसके Z की value को क्या कर देगा, बढ़ा देगा, more than ideal कर देगा, तो इसका मतलब simple सा है, कि Z की value को हम compressibility की जगा, expansion factor बोल सकते थे, लेकिन कब बोलते हैं, जब pressure बहुत ज़्यादा होता, कितना ज़्यादा होता, बहुत ज़्यादा होता है, 100 ATM, 200 ATM, इस order में होते हैं यह फिर pressure, तो क्या समझा आपने मेर से, आपने मेर से समझा कि हम जनरली इस pressure पर काम करते हैं, कि हम तो 1 ATM पर करते हैं, तो 1 ATM पर जएट की value क्या होगी, एक से कम होगी, और जब एक से कम होगी, तो उसको क्या बोलना चाहिए, compressibility factor या expansion factor, अगर हमारा नॉर्मल कंडिशन सी 100 ATM होती है, तो बोलते हैं, अभी तो हमें क्या बोलना पड़ेगा, compressibility factor, ठीक है न, तो यहीं चीज आपके लिए बतानी पड़ेगी आपको, यह की point आपको लिखना पड़ेगा, at very high pressure, very very high, एक बार नहीं, दो तीन बार लिखना हो, very very high pressure, very high pressure, gas molecule, repel, to each other, to each other, so high pressure, so that, at high pressure, high pressure, the value of V real is more than V ideal, और दूसरा result, आपके पर दार आ रहा है, कि Z की value इसी लिए, आपके पस क्या होगी, more than one, तो आपने बहुत अच्छे से समझ लिया, बिना कोई theory के, आपने कुछ भी theory नहीं पड़ी, आपने wonder wall नहीं पड़ा, आपने कोई theory नहीं पड़ी, आपने concepts खुच से भी बना लिया इतने तो, क्या बना लिया, कि high pressure पर Z की value क्या होगी, less than या greater than, greater than one, और low pressure पर क्या होगा, less than one, और low pressure पर attraction force रॉमिनेट करेगा, और high pressure पर repulsion force, तो आपने concept जो बनाया, बहुत अच्छा बनाया, कि भाई क्या बनाया आपने, ये Z के बारे में, जो बनाया है, V real upon V ideal होता है, ideal, और ये जो value है, ये gas के nature पर और condition पर depend करती है, दूसरा point आपने, जो condition से, अगर gas fix रख दी जाए, तो आपने क्या बनाया, low pressure, और एक high pressure, low pressure पर आपके पास, attraction force होगा, attraction force dominate, dominate, और जब भी attraction force dominate होगा, Z की value एक से काम होगी, high pressure पर, repulsion force, repulsion force, dominate करेगा, और Z की value greater than 1 होगी, समझ गया, यह एक basic सा, हमारे पास concepts होगया, तो जो डाटा मेंने लिये हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो, कि Z की value क्या है, बहुत कम है, कोई ज्यादा निया, यहाँ पर क्या होगी, मैंने यह बताया कि, Z एक ऐसे factor है, जो temperature, pressure के भी साथ change होगा, और gas के nature के साथ भी change होगा, यानि और राल मिला के, PV equal to Z nRT आप gas के लिए तो लगाई नहीं सकते हो, क्योंकि उस condition पर Z आपको define हो, और हर एक gas के लिए अलग-अलग temperature, pressure पर Z को define करना मुश्किलता हो, तो यह बात मैंने किस से share करी, वांडर्वाल से, वांडर्वाल ने मेरी help करी, उसने का मैं एक ऐसी equation बना देता हूँ, जिसमें ऐसे variable आएंगे, जो gas के nature पर तो depend करेंगे लिए अगर gas fix कर दी जाए, तो temperature, pressure और volume पर depend नहीं करेंगे, मैंने का आप बिल्कुल सही है, उस equation में आने वाले parameter पर तो depend ना करें, तो फिर उसे हम क्या बोलेंगे, constant बोलेंगे, और उन constant को हम बोलेंगे, उस equation को बोलेंगे, हम wonderwall gas equations, तो heading क्या डालेगा हमारा, wonderwall gas equations, तो दिक्कत यह थी कि हमें अभी तक real gas के लिए, ऐसा equation चाहिए थी, जिसमें constant आये, लेकिन वह equation के parameter पर डिपेंड ना करते हो, मैंने यह काम wonderwall को दिया, और wonderwall ने अपने नाम से ही दे दी बताओ, wonderwall real gas equations, real के लिए लग दी है real gas equations, उसने कहा, कि भही मैं equations दे रहा हूँ जो real gas के लिए भी लगेगी, real gas के लिए ही लगेगी खेद देखा जाये तो, तो उसने क्या बोला, उसने का, PV equal to nRT, यह तो हो गया ideal gas equations, जो सिर्फ ideal gas के लिए लगती है, लेकिन यह मैंने नहीं बताया, wonderwall ने साफ के दिया, यह तो, boys low, Charles low, और उनके through combined gas low equations बनके आ गई, मैं इसको ऐसे लिखता हूँ, P plus an square by v square, और v minus nv equal to nRT, यह है ऐसी equations जो आपके लिए यहां लगेगी, अब यह किसके लिए लगेगी, real gas, यह real gas के लिए होगी, P and V को देखे तो समझ में आता है, P pressure है, n mol है, V volume है, R gas constant है, T temperature है, यह A और B क्या है हमारे लिए, A and B are wonder wall gas constant, wonder wall gas constant, समझ में आ रहा है, तो यह wonder wall gas constant हो गया आपके पास, अच्छा, A के बारे में क्या बता सकते हो आप, सबसे पहले, वो हमें समझना है, दूसरा, equal conditions अगर आपके पास यहां पर n की value क्या आ गई, 1 आ गई, n की value क्या हो गई आपके आपके आज, 1, माल लो 1 है, तो आप V को पता है क्या नाम दोगे, V को, Vm, molar volume, इसका नाम हो जाएगा molar volume, क्योंकि एक mole का volume, molar volume, तो अब आपके पास क्या हो जाएगा, P plus A upon Vm square, क्योंकि n की value 1 हो चुकी है, Vm minus Nb equal to Rt, पूरी equation में जहाँ जहाँ, N ए वहाँ 1 रख दो और V को Vm से represent कर दो, यह हो गया आपके पास, वांडरवाल gas equations, देखिए यह जो वांडरवाल gas equations का derivation ने यह कैसे आए, इसका आप अलग से देखेगा एक वीडियो, फिलाल तो आपको ज़रुवत नहीं है उसकी, तो मैंने यह directly ले लिया, तो यहां तक clear, P plus A n square, अब मुझे इसको समझा रहा है कि इसमें से questions क्या बनेंगे, और कैसे बनेंगे, A क्या है, P क्या है, उनका physical significance क्या है, और हम उसको अच्छे से समाज लेते हैं, correction factor, correction factor in pressure, in pressure, correction factor in pressure क्या बता रहा है, समझना कि जो आपका pressure P है, उसमें आपको कुछ add करना पड़ेगा, इसका मतलब add करना पड़ेगा, मतलब pressure कहींने कोई loss हुआ है, तो वो जो add करना पड़ेगा pressure में, उसको आप कैसे देखेंगे, प्लस, an square by v square, यह आपका correction रहेगा, a यह आपर wonderwall gauge constant है, और यह correction factor यही कहलाएगा, ठीक है, या फिर आप क्या बोल सकते हो, a upon vm square, यह correction factor है, और दूसरा हमारे पास, correction factor in pressure, यह correction factor, यह दोनों ही correction पूछे जा चुके हैं, in volume, minus nb, minus nb, यानि इसका मतलब जो volume है, वो कुछ change हुआ है, आपका जो real volume है, उसमें से कुछ कम करना पड़ेगा, तब जाके आपको ideal आएगा, पका, तो यह correction factor है, volume में minus nb, और pressure में, a upon vm square, चलिए, यह दोनों correction है, अब बात आती है, significance of a and b, यह a और b को कैसे आप define करेंगे, तो heading डाल लीजिए, a और b, यहां से आपके पास concepts बनने लगेगा, a and b, इसको समझना है, तो heading क्या डालेगा, significance, a, सबसे पहले तो आप बताइए, unit of a क्या है, यह सब आने वाले questions हैं, unit of a, कैसे निकालेंगे, आप जानते हो, कैसे निकालने के लिए होगा इसके लिए, p plus n square by v, यह correction था, तो a की unit क्या हो जाएगी, atm, liter, per mol square, समझ भा रहा है, तो बताइए, यहाँ पर v square है, तो यह भी क्या हो जाएगा, atm, liter square, this, देखो, यह तो आपने पढ़ लिया कि, हाँ यह है, दूसरा point, significance of a, मैं सीधा सीधा a correction factor है, related to pressure, तो यह line लिख लिजिएगा, a is, correction, correction factor, एक तरह से वो तो चली रहा है, related, to pressure, तो इसका मतलब कहीं न कहीं आपके पास क्या रहेगा, यह क्या represent कर गा है, it means a proportional to attraction force, attraction force between molecule, between molecule, इसका मतलब क्या हो रहा है, more polar gases, have more value of a, final point, more polar gas, have high value of a, more polar gas, more polar gas, have high value of a, यह हमारे पास a के लिए हो गया, तो अगर मैं simple simple से बात करूं, helium और hydrogen में किसके लिए जादा होगा, hydrogen, क्योंकि दो एटा में polarity कुछ तो जादा होगी, दूसरा, ammonia, और O2 में किसके जादा होगी, ज्यादा एटा में नहीं, polarity ammonia, ammonia, ammonia लेना है, तो ज्यादा होगी polarity, O2 गया है, non-polar है, तीसरा example, O2 और N2, दोनों ही non-polar है, तो जब दोनों ही non-polar हो, तो जिसका molar mass ज्यादा है, उसके लिए ज्यादा होगी, फोर्थ, अगर हम और example है, फोर्थ, कोई भी example ले सकते हो, आप इससे मिलता चलता, जैसे मैंने ले लिया, कोई भी polar gas ले लिया, H2S और H2O, कौन ज्यादा होगा, H2S और H2O, क्योंकि इसमे polarity ज्यादा है, आप molar mass नहीं देखेंगे, यहां क्या देखेंगे, polarity, इतनी ज्यादा है कि इसमे तो hydrogen bond जैसा bond बन जाता है, तो बस यहीं हमें देखना है, उस condition में जब यह gases रहती है, तब compare कर रहा है, room temperature पर तो करी नहीं सकते, तो यह आपके पास वहा A की value, समझ में रहा है, तो अगर कोई gases में A compare करना है, तो polarity पर जाओ, और significance of B, significance of B, unit क्या होगी B की? चल्दी से बताओ, B को बनाने के लिए आपको याद रहना पड़ेगा, V minus NB V B था, तो B की unit क्या बनेगी? Liter per mole यह मेरे पास unit होगा B, और B किसमें शो कर रहा है कही न कहीं? अगर B के बारे में आप कोई point लिखना चाहते हो, first, second, third, तो point wise theory लिखना चाहते हो, तो इसके लिए एक ही point लिखो, B कही न कहीं, B is related to correction factor of volume, यहनि B कही न कहीं दूसरा point होगया, B related size of molecule molecule next अगर B आपका related आ रहा है size तो big size big value of B B big size of molecule of molecule show high value of B high value of B for example, for example, अगर आप CH4 and NH3 में देखने की कोशिश करेंगे, तो किसके लिए ज्यादा होगा B? इसके लिए ज्यादा होगा क्योंकि CH4 में ज्यादा more atom more big size भी बोल सकते आप second, अगर आपके पास आरहा है मैं आपसे simple से बात कर रहा हूँ, O2 और N2 तो B किसके लिए ज्यादा होगा? जल्दी जो बोलो N2 के लिए, क्योंकि left to right जाने पर साइज छोटी होती है तो N2 के लिए छोटा होगा O2 के लिए नहीं, left to right जाने पर छोटी होगा ठीक है सही है, तो left to right जाने पर साइज छोटी होगा यहाँ triple bond है जिसे वह साइज के हो जाएगा तो इसको आप छोटा ही रखे due to triple bond atom की बात नहीं कर रहे है molecule की बात कर रहे third अगर हम बात करें यहाँ पर कोई और gases के लिए ले ले लेते हम helium और H2 कौन बढ़ा होगा H2 H2 के लिए B की value क्या होगी? ज्यादा होगी तो कहीं न कहीं size का factor हमारे पास यह आ रहा है बोलो यह सोड़ो A का factor भी यह आ रहा था अब दूसरा point अगर हम बात करते है कि क्या हमने A और B के लिए बता दिया हाँ A B की value निकालेंगे कैसे यह एक और तपस्य हो गई हमारे लिए तो हम क्या रहेंगे B के लिए निकालने का formula है हमारे पास तो heading डालेगा calculations of B हमें numerical नहीं पूछा जाएगा सिर्फ formula क्यूंकि numerical आते ही हमारे लिए क्या हो जाएगी ऐसी calculation आ जाएगी जो calculator से ही हो पा रही है तो value of B इसी के अंदर value of B क्या हो जाएगा 4 multiply by 4 by 3 pi r cube na यानि एक तरसे देखा जाए तो जो यहां पर आपके पास r आ रहा है वो क्या रहा है? radius of molecule radius of molecule आपके पास तो चलिए स्टार्ट कर रहे हैं आगे मैंने यही बताया आपको B की जो value है B वो आपको वांडर्वाल-गेस constant जो B है उसको value निकाल सकते हो A की निकाल सकते है तो आप क्या करोगे? equation तो मालूम है B की value रखके A की value निकाल लेना उसके अलवा कोई और तरीका नहीं है आप मेरे तरीके से सिफ order पर compare कर सकते हो किसके लिए B ज्यादा है किसके लिए A ज्यादा है किसके लिए A कम है लेकिन अगर value निकालनी है आपको तो पहले आप B निकालोगे और wonderwall gas equation में रखकर क्या निकालोगे? A निकालोगे तो B निकालने का method यह हो गया तो B कोई याद कैसे करा मैंने मैंने ऐसे याद करा एक molecule का volume किता होगा तो उसका एक mole volume किता होगा एक mole molecule का और wonderwall का यह कहना था कि जो molecule रहता है वो अपने से spherical होने की वज़ा से अपने से चार गुना volume जेलता है चार गुना कोई 3 माने कोई 10 माने वो उसकी मार्जी रही है उसने practical कुछ तो सोच के बोला होगा तो उसने 4 times लिया है और 4 times कर दिया तो 4 times molecules वो occupied कर रहा है अपने exact volume से यह assumption मान के उसने कर रहा है और अपने विलिए B निकाला A आप महा से निकाल लेना तो याद रखना अगर किसी का radius आपको दिया हुआ है जैसे nanometer, pecometer किसी में भी दे दिया तो आप volume किसमें निकालने की कोशिश करते हो liter में तो इसका मतलब R किसमें रखोगे decimeter में R को decimeter में रखना एक molecule का निकालने न 4 by 3 pi r क्यूब करके फिर Na से करना और फिर 4 से multiply करना B आ गया फिर P V T में दे ही दूँगा आपको P V T दे दूँगा A की value को पूरी की पूरी वंडर्वाल गैस का यूज करते हो आप निकाल लोगे लिए आप सोचों क्या ये calculation बिना calculator की इतनी आसान होगी नहीं होगी इसलिए इसके numerical नहीं आएंगे आपसे सिर्फ एगी चीज पूची जाएगी इनमें किसका A जादा है किसका B जादा है खातम और कुछ भी नहीं पूचा जा रहा तो ये टॉपिक यहीं खातम हो गया आगई बात